दूसरा concept test, प्रश्न आपके सामने है और इसके विकल्प हैं। तो चलिए इसका सही उत्तर देखें। इसका सही उत्तर है डी 350 ग्राम। पैकेट पानी में डूब जाएगा और पैकेट द्वारा विस्थापित होने वाले पानी का द्रव्यमान है 350 ग्राम। सबसे पहले हम पैकेट का घनत्व निकालेंगे। हम जानते हैं कि घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन होता है और पैकेट का द्रव्यमान है 500 ग्राम और पैकेट का आयतन है 350 सेंटीमीटर क्यूब। तो पैकेट का घनत्व होगा 500 बटे 350, जिसे हल करने पर हमें मिलेगा 1.428 ग्राम पर मीटर क्यूब। पानी का घनत्व होता है 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। पैकेट का घनत्व पानी के घनत्व से अधिक है, इसलिए पैकेट पानी में डूब जाएगा। धन्यवाद।